दोस्तो जिन लोगों को धन की कमी हो जिन लोगों के घर में धनना टिकता हो या फिर धन कमाने की इच्छा हो केबल ही उन्हीं लोगों के लिए विशीज रूपत तयार की गई ये वीडियो है आज की इस वीडियो में जो हम आपको उपाय बताने वाले हैं इस उपाय को करने स अधिने लगते हैं जितना भी आप प्रैतन करते हैं उससे कई गुना होकर के आपको फल मिलने लगता है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके पने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत इच्वर्दत जन कर देने वाले हैं घर के दर्वाजे पर डाल देए एक छोटी चीज गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता दोस्तों माता लक्ष्मी की पूजा के साथ साथ विश्मु भगवान की पूजा करने से माता लक्ष्मी का आप घर में स्थाईवास होने लगता है जिन लोगों को धन की कमी रहती है जो लोग आर्थी ग्रूप से कमजोर है या फिर जो लोग धन कमाने की इच्छा रखते हैं वे सभी व्यक्ति माता लक्ष्मी की पूजा तो आश्य करते हैं ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो माता लक्ष्मी को परसना नहीं करना चाहता है या फिर ऐसा कौन व्यक्ति है जो धन कमाना नहीं चाहता ऐसा कौन है जो व्यक्ति अपने घर में धन दाने की बरकत नहीं करना चाहता है धन हो या फिर धन की कमी हो उसके बावजूद धन और बढ़ता रहे ऐसा कौन व्यक्ति जो यह नहीं चाहेगा तो दोस्तो इसलिए आपको बाता लक्षमी के साथ साथ पगवार विष्णू की पूजा भी करनी चाहिए और साथी साथ बताये के कुछ गुपत उपायों को भी कर लेना चाहिए और अपने जीवन में अपनाना चाहिए ताकि आपके जीवन में कभी भी धनकी कोई हानी ना हो और हमेसा धनकी बरकत बनी रहे दोस्तो कमेंट बोक्स में जैवर्जयं कोली लिखना नας बूले साथ साथ वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी वश्य करें दोस्तों अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं आप इस वीडियो पर नए हैं अमारे चनल पर नए है तो दोस्तों आप बेल के आइकन को दवानन ना भूलें इसने दोस्तों हमारे सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा दोस्तों हर कोई व्यक्ति पैसा कमाने के लिए बहुत मैनत करता है मन चाहिए नोकरी मिल जाए या मन चाहाँ पैसा मिल भी जाए तो भी उस पैसों को सभाल कर रखना और अवनावश्य रूप से घर्चना हो जाए इस बात को रखना कायम रखना ये बहुत ही मुश्किल होता है बहुत से लोगों की यही समस्या है कि धन आता तो है लेकिन टिकता नहीं है दोस्तों हमारे सास्तोर में बताया गया है कि धनकी देवी माता लक्ष्मी जिसकी व्यक्ती पर प्रसन होती है उसे घर में कभी भी धनकी कोई कमी नहीं होती है उनके घर में सदेव सुख समर्दी बनी रहती है जीले दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको जो उपाई बताने वाले हैं वेद माता लक्षमी को परसंद करने के लिए है ताकि आपके घर में हमेसा सुख समर्दी बनी रहे और सभी कष्टों से आपको मुक्ती मिल जाए जो आज हम आपको उपाई बताने वाले हैं इसे दंकी देवी माता लक्षमी परसंद होती है और अपने भक्तों के घर में सदेवास करती है आज की इस वीडियो में हम आपको एक बहुती छोटा सा और आसान और असरदार उपाई बताने वाले हैं उपाई को जानने से पहले दोस्तों कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली अवशे लिग दे दोस्तों माता लक्षमी को परसंद करने के लिए किसी भी तिथी, सुप, मौरत या वार क्या और सकता नहीं है सभी दिन, सभी वार, सभी मौरत, माता लक्षमी के ही है इसलिए दोस्तों आप इस उपाई को किसी भी दिन कर सकते हैं लेकिन जेज़ दिन भी आप इस उपाई करना चाते हैं के उज़िन जल्दी उठ जाये प्रत्य काल नहाद हो करके संच वस्त्र दारण करें तो अधर नाнаком के बस्तर धारण Snapchat नहीं कर सकते jest तो कोई भी छोटा सा वस्तर अपने कंढ़े पर एभर ऊपने से नहीं कर दैने अगर फूर्श की शुपाईयों कर रहे है थे कोये कपड़ा अपने जेब में रख लें अब एक लोटा लें वोटे के अंदर छोड़ा घंगाजा टाल करके बागी के साफ पानी से उसे बछ आख भर लें अगर संभव हो आख यह गंगाजा करें Vaude So थोड़ा सा हल्दी का तिलक उस पानी में लगा दे उसके बाद अपने मस्तग पर भी तिलक करें। तो ऑगवान विश्नु के लिए और एक माता लक्षमी के लिए एक प्लेट में आपको मिश्टान और प्लेट में आपको फल रखने जो अगर आपको मिश्टान और फल नहीं रख सकते हैं तो आप एक में मिश्री और एक में गुड रखे गुड वाला जो है पलेट उसे भगवान विश्नु को लगाए और जो मिश्री है वे माता लक्ष्मी को लगाए इस प्रकार से भोग लगा लेने के बाद आप अपने सभी समश्चाएं माता लक्ष्मी जी से और भगवान विश्नु से कह दे उसके बाद अपनी मनों काम नाएं भी कह दे उसके बाद दोस्तों खड़े हो करके माता लक्ष्मी और भगवान विश्नु के आरती करें इतना काम हो जाने के बाद आप पुने बैठ जाए उसके बाद आप माता लक्ष्मी के सबसे प्रभाव साली मंत्र ओम श्री श्री ए नम है इस मंत्र का 108 बार जाब करें इस मंत्र का 108 बार जाब हो जाने के बाग, आप 21 बार विश्णु वगवान के लिए समर्पित महा मंत्र का जाब भी करें, मंत्र है ओम नमो बगवते वासु देवाई, मंत्र एक बार फिर सुन लें दोस्तों, ओम नमो बगवते वासु देवाई, और माता लक्ष्मी के लिए जो मंत्र है वो है ओम श्री श्री एनम है जिया दोस्तों यह छोटे-छोटे से मंत्र है लेकि इनका प्रभाव बहुत बड़ा है दोस्तों दोस्तों आपने एक सो आठ और एकीस बाग की जम सक्या में जब कर ले उसके बाद दोस्तों आपको वे लोटा इसमें आपने जल गंगा जल और साथी साथ हल्दी में लाई है उसे लेकर जाए और अपने घर के मुख्ये दरवारे द्वार पर जाए और वहाँ जाकर किसका छिड़काव कर दे दोस्तों यह जो जल है जिसे अपने घर के दरवाजे पर जड़का है यह जल बहुती पवित्र और सतिशाली है आपको इसे पूरी तरह से अपने दरवाजे पर खाली नहीं करना है थोड़ा सा बचा ले और इसे फिर अपने घर के अंदर भी शड़काव करें इसे अपने मां लक्षमी का सुंह बास होता है इसे दोस्तों ऐसे घर में झिळकाव कर देते हैं महां पर कभी भी कलेश नखारत पकुर जाए नहीं रहती है और माता लक्षमी उछ घर में वास करने लगती है और आपके घर को हमेंसा धन दलक से भरके रखती है दोस्तों घर में जड़काव कर देने के बार तोड़ा तोड़ा जल केस्भी सदस्चियों के ऊपर ढॉले और अंत में अपने उपर भी इसका तोड़ा सा चेड़कहव कर ले, दोस्तों ऐसा करने से मात लख्षमी और भगवार विश्यू को आशिर्वाद आपको और आपके परिवार को प्राफ्ट होने रखता है,ення दोस्तों आपको जानते ही हैं, जहां मातालक्षमी, वहां धन ही धन, जहां मातालक्षमीका आशवात प्राप्त होते ही आपके घरमे तरंती धन आने के सभी मार खोल जाते हैं, आपको बहुत ही जल्दी खुशकवरिया सुनने को मिलती हैं. दोस्तों आपको इसका विशेश ध्यान यह रखना है कि जो भी घर में गंदे स्थान होते हैं जैसे कूडा रखने का स्थान सोचाले आदी इस प्रकार के स्थानों पर आपको इस पविश्थर जलका रिड़का बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों आज की इस वीडियो के बली तना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देम एज़ाज धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जैवजरंग बली